आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बिहारी स्टाइल माड़ भात चोखा की रेसिपी। और जब आप इस माड़ भात चोखा को अपने घर में बनाएंगे ना तो आपकी भी बचपन की यादें ज़रूर ताज़ा हो जाएंगी।
तो चलते हैं रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
माड़ भात बनाने के लिए सबसे पहले हम पतीले में क्या करेंगे ना कि लगभग दो से ढाई लीटर पानी गर्म करने के लिए चढ़ा देंगे और इसे ढक देंगे ताकि ये जल्दी से गर्म हो जाए। तो जब तक पानी गर्म हो रहा है ना तब तक हम चावल धो के तैयार कर लेंगे। माड़ भात बनाने के लिए ना स्पेशली उसना चावल का इस्तेमाल किया जाता है और यहाँ पे मैंने आधा किलो उसना चावल का इस्तेमाल किया है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि पहले चावल को पानी डाल के अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चावल को अच्छे से धो लिया है और इसका जितना एक्स्ट्रा पानी था उसे मैंने हटा दिया है। तो चलते हैं पानी को चेक करने के लिए कि पानी में उबाल आया है कि नहीं। तो जो प्लेट है ना वो यहाँ पे काफ़ी गर्म हो गया है, तो इसे खोलने के लिए आप किसी कपड़े का इस्तेमाल करें, नहीं तो हाथ जल जाएगा ना। तो ये देखिए पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब आप यहाँ पे चावल डाल दें। चावल को डालते समय थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि पानी गर्म है ना, अगर गरम-गरम पानी के छींटे पड़ेंगे तो हाथ जल सकता है। अब हम क्या करेंगे ना कि इसे अच्छे से चला लेंगे। माड़ भात को हम स्पेशली गर्मी के मौसम में खाना पसंद करते हैं क्योंकि इसकी जो तासीर होती है ना वो ठंडी होती है। माड़ भात खाने से पेट हमारा काफ़ी ठंडा होता है और गर्मी के मौसम में लोग ज़्यादा तेल मसाला खाना पसंद नहीं करते हैं। और जब आपको एकदम सादा सिंपल खाने की इच्छा हो ना तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे आप इसे ढक दें, लेकिन पूरा मत कवर करिएगा, नहीं तो क्या होगा कि चावल का जो पानी है यानी माड़ वो ऊपर उफन के आएगा और पतीले में से गिरने लगेगा। गैस का आंच मीडियम रखें। तो जब तक इधर हमारा चावल पक रहा है तब तक हम क्या करेंगे कि इसके लिए चोखा बना के तैयार कर लेंगे, क्योंकि इसके साथ जब तक चोखा नहीं होगा ना मज़ा नहीं आएगा माड़ भात खाने में। चोखा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं चार मीडियम साइज के उबले हुए आलू। आलू को यहाँ पे आप अच्छे से मैश कर लें ताकि इसकी जितनी गुलटियाँ हैं ना वो ख़त्म हो जाएं। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मैश कर लिया। अब आपको यहाँ पे डालना है दो मीडियम साइज के बारीक कटे हुए प्याज, और प्याज को भी डाल के यहाँ पे आप अच्छे से मिला लें। अब आप क्या करें कि बीच में इस प्रकार से गड्ढा कर दें, क्योंकि हम इसमें जब तड़का लगाएंगे ना जो जो तेल है उसके छींटे इधर उधर नहीं जाएंगे। एक छोटा चम्मच नमक डाल दें और चलते हैं इसके लिए तड़का तैयार करने के लिए। तो कलछी ले लें या फिर तड़का पैन में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल के उसे अच्छे से गर्म कर लें। चोखा में स्पेशली आप सरसों तेल का इस्तेमाल करें। और यहाँ पे मैंने तीन सूखी लाल मिर्ची भी इससे तोड़ के डाला है। सूखी लाल मिर्ची में इस चोखे का स्वाद बहुत अच्छा आता है, सोंधा सोंधा सा ये चोखा लगता है खाने में। तो यहाँ पे मिर्ची अच्छे से जल गई है, यानी कि भुन गई है।
और मिर्ची को आपको यहाँ पे पूरा अच्छे से भुनना है। उसके बाद तड़के को गर्मा गर्म चोखे में डाल देना है। और ये देखिए तेल के छींटे बिल्कुल भी इधर-उधर नहीं गए हैं। तो तेल बहुत गर्म है तो पहले आप इसे चम्मच से मिला लें, उसके बाद आप इसे हाथ से मिक्स करें। और ये जो सूखी लाल मिर्ची है ना, इसे मिक्स करते समय तोड़ दें। तो बस ये हमारा फटाफट से आलू का चोखा बनके तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि चावल को इधर खोल के चेक कर लेंगे। तो चावल यहाँ पे हमारा लगभग 80% पक गया है। तो अभी आपको इसे 3-4 मिनट और पकाना पड़ेगा। तो इस चावल को बनाने में लगभग 12 से 15 मिनट आसानी से लग जाते हैं। और ये थोड़े से आपके चावल पे भी निर्भर करता है कि जो आपने उसना चावल लिया है वो कितना पतला है या फिर मोटा है। तो यहाँ पे चावल को पकते हुए पूरे 15 मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसे चेक कर लेंगे कि चावल हमारा अच्छे से पका है कि नहीं। तो आप क्या करें यहाँ पे कि चावल को हाथ में लेके इस प्रकार से मैश करके देखें। अगर चावल यहाँ पे अच्छे से मैश हो जा रहा है, इसका मतलब चावल यहाँ पे पक गया है। तो चावल यहाँ पे अच्छे से मैश हो जा रहा है, चावल यहाँ पे अच्छे से पक गया है। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और चलते हैं फटाफट से इसका माड़ निकालने के लिए। तो अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर प्लेट रख के इसे ढक देंगे और एक पतीला या कटोरी हम नीचे रखेंगे और इस प्रकार से इसे पकड़ के इसका माड़ निकालेंगे। माड़ निकालते समय ध्यान रखिएगा कि आप इसे दोनों तरफ से अच्छे से पकड़ लें, क्योंकि पतीला भी गर्म होता है, माड़ भी गर्म होता है और जब माड़ निकलता है ना तो गरम-गरम भाप निकलता है, तो हाथ ना जले इसलिए सावधानी बरतें। और ये देखिए बहुत ही आसानी से इसमें से माड़ निकल जाता है। बचपन में ना हम इसे बहुत शौक से खाते थे। मतलब मम्मी जब चूल्हे पे चावल बनाती थी और ये जब गर्मा-गर्म माड़ निकलता था ना, तो माड़ भात चोखा और नमक मतलब शौक से खाते थे। और अभी भी मैं इस माड़ भात को बना के अपने बच्चों को कभी-कभी ज़रूर खिलाती हूँ गर्मी के मौसम में। और बचपन में आपने भी इस माड़ भात को ज़रूर खाया होगा, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसे खाने के बाद आपको कैसा लगता था। तो यहाँ पे चावल का सारा माड़ निकल गया है। अब हम क्या करेंगे कि पतीले को गैस पे रख के इसे धीमी आंच पे एक मिनट के लिए सुंधा देंगे। और अब मैं आपको चावल खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए चावल हमारा कितना खिला खिला बन के तैयार हुआ है। इसका एक एक दाना अलग है, बिल्कुल भी चावल हमारा चिपका नहीं है, गीला नहीं हुआ है। चलते हैं इस माड़ भात चोखा को सर्व करने के लिए। तो इसे हम कटोरी में सर्व करेंगे क्योंकि खाने में इजी होता है। तो सबसे पहले हम कटोरी में चावल डालेंगे। अब इसके ऊपर आपको डालना है ये गर्मा गर्म माड़, और माड़ को आपको चावल में इतना डालना है कि चावल जो है वो अच्छे से डूब जाएं।
अब आपको इसमें डालना है नमक। तो यहाँ पे मैं एक चौथाई चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल के मिला लें। तो थोड़ा सा इसके साथ हम चोखा रखेंगे, क्योंकि चोखा के बिना माड़ भात खाने में मज़ा नहीं आता है। तो ये हमारा माड़ भात चोखा तैयार है, बिल्कुल विलेज स्टाइल, जैसा कि गांव देहात में लोग बनाते हैं ना वैसे। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई हो। रेसिपी को बनाने में कोई भी समस्या है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूँ। तो मैं तो इस माड़ भात चोखा को एंजॉय कर रही हूँ, आप भी बनाएं, खाएं और सभी को खिलाएं। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe Mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।